कैसे हैं आप लोग, I hope अच्छे होंगे, healthy होंगे और साथ साथ पढ़ भी रहे होंगे Community Coding की इस वीडियो सीरीज में आज हम लोग आगे बात करेंगे How to convert integer into string किसी में integral number को हम लोग string में कैसे convert कर सकते हैं Last Lecture में हम लोगों ने सीखा था कि असर में जो integer होते हैं, string होते हैं, errors होते हैं, जो data type होते हैं, वो data असल में store कैसे रहते हैं हमारे memory में हम लोगों ने वो सीखा था कैसे हम लोग उसे fetch करते हैं by indexing, string के number को, string में character values stored होते हैं काफ़ सारे बात ये लास्ट लेक्षर में हम लोगों ने करी थी, जिससे आप लोग अभी तो किलियर हो गया होगा कि integer और string में अंतर क्या होता है, आज हम लोग बात करेंगे कि इसी integer को string में convert कैसे करते हैं, तो आज़े start करते हैं, सबसे पहले इसके लिए एक class defined होता है, input-output class, जिसके तीन objects होते हैं, string-string, i-string-string और o-string-string, i-string-string मतलब input-string-string और o-string-string मतलब output-string-string, basically ये तीनो जो objects है, input-output class के, इसके details पे हम लोग C++ के video lecture से बात कर रखे हैं, इसका आज हम लोग जहाँ पे basically function सीख रहे हैं, बताए use सीख रहे हैं, कि कैसे हम लोग इसको use करते हैं, हम लोग integer को string-string में convert करने के लिए o-string-string-string का use करेंगे, now सबसे पहले और इन सब सारी जैसे मैंने बताया था, कि see out first lecture में, see out, see in, इन सारी चीज़ों का declaration जो रहता है, जो function का declaration रहता है, जो code written रहता है, वो एक header file में written होता है, iostream.h, उसी तरह इस class का, जो भी functions है, जो भी object है, जो इन-built, pre-determined code है, और उसके जो basic function है, उस सब का declaration, as stream hydra file में included है, तो हम लोग इसे भी integer को string में कैसे convert करते हैं, उसका following steps है, पहले हम लोग hydra file include करेंगे, एक integral data लेंगे, और फिर string, output string stream, जो step number 3 है, output string stream का एक variable लेंगे, और फिर उस variable में, जो हमारे integral data है, उसको इस्टो कर देंगे, यहां तक के लिए, नो एक अलग string variable लेंगे, नाम लेते हैं, string, st, s, कुझी माल लेते हैं, और उस variable में, जो हमारा नया string दाया, उसको डाल देंगे, इस तरह से यह process हुआ, कि interior को string में कैसे convert करते हैं, आई यह ब डेमो स्टार्ट करते हैं, आई यह अब डेमो स् using namespace, std, now int main, हम लोगे की डीजा डिटा ले जाते हैं, int, n बराबर माहन लिपते हैं, लोग, 2345, ओके, ना अब क्या करना था, declare करना था, declare, output, string, string, तो हम लोगे, अब हैले, header file include करना था, यह strip दो बुलाईंगा है, यह यह रहा मैरा, include the header file, हम लोग पहले header file include करेंगे, as a string dot h, dot h नहीं लगेगा, dot h नहीं लगेगा, because आज के प्रचलन में, dot h का system, updated हो चुका है, हटा दिया, हटा दिया जा चुका है, वो सिर्फ चीज़े, dergo c++ में लगती है, n बराबर 2345, हम लोगे integer माल लिया, no, o, string, string, ले लिया, इसके object माल लेते हैं, str1, ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, sending, number, जो integer है, integer है, यहां लिखा हुआ है, stake integral ले चुके, अब declare the output stream भी कर चुके, अब send करेंगे उस integer को, जो हम लोग integer माने हैं, उसको क्या करेंगे, str1 में डालेंगे, integer as a stream into o string, ठीक है, इसमें क्या, str1 operator m, यहां दा कोई दिख्कत, कोई दिख्कत नहीं, अब हम लोग declare करेंगे, अब जो है, अब यह जो number है, अब यह number, एक n क्या, यह number एक integral data है, जो कि n में stored है, अब o string, o string string के जरीए, हम लोग इस number को, एक string में convert कर रहे हैं, ठीक है, तब string में convert कर रहे हैं, तो हम लोग उस string को, उस string को किसी एक string variable में store करेंगे, तो वो string variable हम लोग declare कर देते हैं, string s मान लेते हैं, ठीक है, और s में आ जाएगा, क्या, str1. और यह होता है, function, जो कि convert करता है, str, अब यह चीज़ हमारा string में convert हो गया, यहां तो कोई दिखकर, कोई दिखकर दी, अब जैसे कि आप कैसे convert कर देंगे, हमारा, string, out, uh, output, out, output, the, a string, see out as, our, our new string is, s, आई शको रहन कर के देखता, it's running, यहां दे है, running लिखा रहा है, our new string is, 2345, अब कैसे मानी यह string है, तम लोग क्या करते है, c out करते है, s of, पहला index के क्या आना चाहिए, अगर यह string है, तो इसका यह लोग, अगर यह string, अगर यह string है, अगर, s जो है, हमारा string है, तो, इसका पहला index भी होगा, क्या है, 2345, पहला index में क्या आना चाहिए, 2, देख लेते हैं, second, अफिर, third index में क्या आना चाहिए, फर्स्ट इंटेक्स नहीं लिख देदें, लिख देक्लिर कर देते हैं, first, index, हो ओके नव अब संव लोग थार्ड इंडेक्स थार्ड इंडेक्स हो कौन रहा हो अस्टू विए को हम लोग इंडेक्सिंग जिरो चेस्टार्ट करते हैं लास्ट आगाइन बात करी थी ना स्टार्ट रंकर दें फर्स्ट इंडेक्स इस्टू एक ग्याप देते हैं यहां पर फिर से रण करते हैं बेटर विजुलाइशन के लिए आवर न्यू श्ट्रिंग इस टू थी फोर फाई फर्स्ट इंडेक्स इस टू और था तीसरा है फॉर्थ सब्सक्राइशन के लिए सब्सक्राइशन केु थोस्ट इस तरह से हम लोग किसी इंडेक्टेशन को डायरेक्ट स्टिंग में कंवर्ट कर सकते अब बहुत लोगे दिमागे questions आ रहा होगा Sir last lecture में हम लोगे क्या कर रहा था कि integer को convert करना था किसी character को integer में हम लोगे लिखते थे और फिर जो character था मान लेते हैं character था हमारे पास P तो P वराबर something A मान लेते हैं तो हम लोगे सिर्फ पी लिख कर दिया था तो बारा convert हो गया था इस case में हम लोग क्या करते हैं integer को यहां पर जो integer है 1,2 उसको क्या करते हैं string मानते हैं and string s मानते हैं और उसको string में convert कर देते हैं ऐसे लिखके यह चीज error बताएगा क्या exactly यह चीज़ error बताएगा हम लोग यह का आप इसमें नहीं कर सकते हैं data type conversion directly, braces के थुरू सिर्फ character और integer की वीश्में होता है ना कि string और integer की वीश्में होता है तो यह चीज़ यहां पर अगलत होगा हम लोग को o string string का use करना ही पड़ेगा okay hopefully आप लोग के इसमझ में आया होगा कि कैसे हम लोग किसी भी interior के string में convert कर सकते हैं अगर आप लोग के वीडियो अच्छा लग रहा है तो please like कीजिए, comment कीजिए and हो सब्सक्राइब भी कर दो यार काफी मैनल से वीडियो बना रहा हूं अगर आप लोग को अच्छा लग रहा है तो आप लोग दोस्तों के साथ share कीजिए thank you, मिलते हैं next video में